नमस्कार, आप देख रहे हैं Tez khabar 24 और वक्त है खबरों का। रीवा जिले के मऊगंज थाना अंतर्गत पटेहरा गांव में एक सड़क हादसा हुआ है, जहां मऊगंज निवासी अधिवक्ता अभिमन्यु सिंह की पुत्री 10वीं की परीक्षा में टॉप करने वाली अंशिका सिंह जनता आभा ट्रेवल्स की बस में दुर्घटना का शिकार हुई हैं। इस सड़क हादसे में उनकी मां कंचन सिंह की घटनास्थल पर ही दर्दनाक मौत हो गई है, तो वहीं भाई अंश सिंह एवं अंशिका भी गंभीर रूप से घायल हुई हैं। बता दें कि कुछ दिन पहले ही जारी हुए एमपी बोर्ड की परीक्षा में अंशिका ने पूरे प्रदेश में छठवां स्थान हासिल करके अपने परिवार सहित जिले का मान बढ़ाया था। अंशिका की सफलता से उनकी मां और पिता सहित परिवार के सभी लोग बहुत ही गौरवान्वित थे, पर किस्मत को तो कुछ और ही मंजूर था। हादसे की खबर लगते ही पूरे परिवार सहित क्षेत्र में मातम सा छा गया है। कंचन सिंह पत्नी अभिमन्यु सिंह उम्र 40 वर्ष अपने पुत्र अंश सिंह और पुत्री अंशिका सिंह के साथ मिर्जापुर अपने मायके गई हुई थी। जुलाई को स्कूल खुलना था तो बच्चों की पढ़ाई में व्यवधान न हो, इस वजह से बस में मिर्जापुर से सवार होकर मऊगंज लौट रही थी। जैसे ही पटेहरा गांव के समीप पहुंची तो बस परिचालक ने हड़बड़ी दिखाते हुए मऊगंज के यात्रियों को पहले ही गेट में आने के लिए कहा। जैसे ही महिला अपने बच्चों के साथ सामान लेकर गेट में पहुंची तो बस चालक ने लापरवाही पूर्वक तीव्र गति से दौड़ रही बस का अचानक ब्रेक लगा दिया, जिससे गेट में खड़ी महिला कंचन सिंह अपने बच्चों के साथ चलती बस से नीचे गिर गईं और बस के पिछला पहिया के नीचे सिर आने से कंचन की घटनास्थल पर ही दर्दनाक मौत हो गई। वहीं पुत्र अंश के सिर और पैर में गंभीर चोटें आई हैं। पुत्री अंशिका भी चोटिल हुई हैं। स्थानीय लोग घायल बच्चे सहित पुत्री को लेकर सिविल अस्पताल मऊगंज पहुंचे, जहां उपचार जारी है। वहीं सूचना पर पहुंची पुलिस ने एम्बुलेंस की मदद से महिला का शव मर्चरी में रखवा दिया है और बस को पुलिस ने जब्त कर लिया है।
देखो, ये जचक के एकदम सीधा खड़ा हो बैठ गया।
वह नहीं।
अब वो सोच रहा होगा, अब उसके पास कल वो हाई।